असलाम अलेकुम एब्रिवान, hope and pray that you all are fine पता है मैंने एक जगह एक quote पड़ी थी कि A man who dares to waste one hour of time has not discovered the value of life So मैं तो उसी दिन से इस formula पर अमल करने की कोशिश करती हूँ क्योंकि जिन्दगी बहुत खुबसूरत है और अल्ला ताला ने इसे बेश्मार खुबियों और खुबसूरतियों से सजाया है और इस तरह से सजाया है कि जिसे देख कर सोच कर दिल खुशी से भर जाता है हर चीज को जब अल्ला पाक में balance से बनाया है तो हमें भी balance life ही गुजारनी चाहिए इसी में मज़ा है और फिर हम बड़े ही बच्चों के लिए role model होते है एक्चली हमारे बच्चे हमारा reflection होते है सो आज हम जिस तरह से perform करेंगे उनके सामने कल को वो भी वैसे ही react करेंगे सो उनको उनकी life की कदर करना सिखाना हम बड़ों का काम है माना की life बहुट tough है इतनी easy नहीं है it's not full of successes failures और नाकामियों का भी सामना करना पड़ता है और हम लोग जैसे ही कुछ upset होते हैं life में due to any ups and downs of life तो पते हम इसके नतीजे में घर वालों के साथ specially बच्चों के साथ बहुत badly react करना start करते हैं ये सोचे बिना के इसका असर बच्चों पे उनकी personality पे क्या effect छोड़ेगा तो please अगर life में कहीं नाकामी का भी सामना हो तो कोई बात नहीं because if opportunity does not know build a door ना के हम घुसा घर वालों पे निकालना start कर दें actually हमारी जिन्दगी का मकसद ना हमेशा खुश रहना होना चाहिए जब हम खुद को खुश रखना start कर देंगे ना तो I'm sure के हम दूसरों को भी खुश रखने लाइक हो जाएंगे और फिर घर का atmosphere भी ideal हो जाएगा और ना सिफ आपके लिए बलके आपके बच्चों के लिए भी पता है जिन्द की वाक्य बहुत प्यारी चीज़ है अब ये हमें देखना है कि इसको और प्यारा कैसे बनाना है यकीनन अच्छी और बेहतर आदतों से ही जिन्द की खुश्यों और राहतों से भर सकती है तो I think कि अगर अच्छी जिन्द की गुजारनी हो तो आँखों में दिल में हर किसी के लिए इज़त और एहतराम ही नहीं बलके बहुत सा प्यार भी होना चाहिए और इसके साथ साथ जिन्दगी बिनाने वाले की खुशी और रज़ा भी क्योंके देखें असल अजर और अनाम तो उसी से मिलना है क्या करें अब अल्ला पाक ने दुनिया बनाई ही ऐसे है के फूलों और कांटों के साथ खिजां और बहार के साथ लेकिन इन सब के बावजूद अल्ला पाक ने कुछ बातें ऐसी जरूर रखी हैं इस जिन्दगी में जिन को देख कर फील करके मुस्कुराने को जी जाए बस अब ये हमारा काम है के इन बातों को हमने अपनी सराउंडिंग्स में ढूंडना है और अपनी और अपने साथ जुड़ी जिन्दगीयों को खूबसूरत और कलरफुल बनाना है इन्शाल्ला because the purpose of life is to be happy Allah Hafiz